नमस्कार, जय माता दी, जय श्री राम। मैं सोनी भगत जी गाज़ियाबाद उत्तर प्रदेश से। और मेरे दोस्तों, आप देख रहे हैं गुरु माँ के टोटके। जो लोग नए हो चैनल पे, सबसे पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि आपके पास आने वाली वीडियो की जानकारी प्राप्त हो सके। तो आज मैं आज आपको बताऊंगी कि छोटे बच्चों को यदि नज़र लग जाती है तो आप क्या उपाय करें। कई बार बच्चा खेलता हुआ अच्छा लगता है, बात करता हुआ अच्छा लगता है, तो कई बार कुछ लोगों की नज़र बच्चे पर न लग जाती है। हाई भी कहते हैं उसको, टोक भी कहते हैं, जिसके बाद वह बच्चा लगातार रोता रहता है, दूध नहीं पीता, खाना नहीं खाता और रात को चौंकने भी लगता है। नींद में से अचानक उठकर किलकारी मारकर रोने लगता है, चीखने लगता है। तो ये सब दूर करने के लिए मैं जो आपको टोटका बताने जा रही हूँ उसे पूरी श्रद्धा और विश्वास से करना। मेरे दोस्तों, तंत्र मंत्र टोने टोटके से सब कुछ संभव है, मानो या ना मानो ये आप पर निर्भर करता है। मेरा उद्देश्य अंधविश्वास को बढ़ाना नहीं है, लेकिन अंधविश्वास जब तक होता है जब तक स्वयं पर ना बीते। तो यदि आपको लगे कि आपके बच्चे पर नज़र दोष हो चुका है या टोक लग चुकी है, किसी की हाय लग गई है, तो आपको क्या करना है। बहुत ही आसान ये टोटका बताने जा रही हूँ, लेकिन बहुत ही लाभकारी है, बहुत ही उपयोगी है ये टोटका। आपको क्या करना है, लहसुन के और प्याज के छिलके लेने हैं जो कि घर में आसानी से मिल जाते हैं। साबुत लाल मिर्च लेनी है, साथ साथ ही नमक की डली लेनी है, साबुत नमक, और थोड़ी सी चौराहे की मिट्टी लेनी है। चौराहे पे ना जा सको तो घर के बाहर जो सड़क है उस पे से भी आप मिट्टी उठा सकते हैं। थोड़ी सी राई और थोड़ी सी पीली सरसों आपको लेनी है। ये सब सामान हाथ में लेकर पीड़ित बच्चे को जिसको नज़र लगी हो उसके ऊपर से आपको सात बार उतारना है उल्टे हाथ से। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए कि उल्टे हाथ से आपको ये उतारना है उल्टी तरफ, और मन ही मन जिस भी ईश्वर को आप मानते हो या जिस पर आपको शक हो कि उस बंदे की नज़र लगी है, उसका नाम लेते हुए कि मेरे बच्चे पर जो भी नज़र, जो भी दोष, जो भी हाय, जो भी टोक लगी हो उसे दूर कीजिए। इस तरह की प्रार्थना करने के बाद वह सब सामान आपको जलते हुए कोयले पर, आग पर, बहुत से घरों में चूल्हे भी जलाए जाते हैं तो आप चूल्हे में भी डाल सकते हैं या अलग से कोयला सिलका कर उसमें भी डाल सकते हैं और उसको घर के बाहर आपको रखना है। यह उपाय आप शनिवार या रविवार किसी दिन भी कर सकते हैं।
और जब आप ये 3 दिन आपको लगातार ये उपाय करना है, 3 दिन के बाद आप देखेंगे आपके बच्चे में परिवर्तन है, उसका फ़र्क, उस टोटके का फ़र्क आपको साफ दिखाई दे जाएगा। तो ये पूरी ईमानदारी से, पूरी श्रद्धा और विश्वास से करना, ये आपको ज़रूर कामयाब होगा। ये उपयोगी टोटका है मेरे दोस्तों, तो इसको ज़रूर करें जब आपके बच्चे को नज़र लगी हो या हाय लगी हो या टोक लगी हो। और मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है उनका तहे दिल से शुक्रिया। और आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइए। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मेरे दूसरे चैनल ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ आप हमारे पर्सनल लाइफ से जुड़े हुए सब तथ्यों को देखेंगे कि हम कहाँ जाते हैं, कैसे अपनी रिश्तेदारी में एंजॉय करते हैं, कैसे परिवार में एंजॉय करते हैं। तो आप मेरे व्लॉग चैनल के साथ भी जुड़े रहिए और आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। जब तक के लिए जय माता दी, जय श्री राम।